Hey everyone, welcome back to another lecture of ultimate recursion series. तो यार इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक की, और वो है Binary Search. तो आज सीखेंगे कि Binary Search यार हम रिकर्सिवली कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं और ये होता क्या एक्चुअली। तो बिना कोई टाइम इसके इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन हमसे कह रहा है given a sorted array of size n and an integer k, find the position at which k is present in the array using binary search. And इस क्वेश्चन का थोड़ा सा पार्ट इन्होंने हँसी मजाक में नीचे डाल दिया है, उसे देख लेते हैं कि you don't need to read and और, uh, लाइक आपको इनपुट वगैरह रीड नहीं करना है। Complete the function binary search which takes array n k, ठीक है, हमें पता है। मेन पॉइंट क्या है कि if k is not present in the array return minus one, ठीक है, ये हमारा मेन पॉइंट था। तो बेसिकली इस क्वेश्चन में करना क्या है, आपको एक एरे दिया होगा, आपको एक एलिमेंट दिया होगा, आपको बताना है उस एरे में उस एलिमेंट की क्या इंडेक्सिंग है, ठीक है। ये एरे कैसा होने वाला है, ये एरे सॉर्टेड होने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने डुप्लीकेट्स की बात नहीं करी है, बट हम ट्राई करते हैं कि कभी भी हमें पोजीशन मिल जाती तो हम एग्जैक्टली उसे रिटर्न कर देते हैं, डुप्लीकेट्स की सोचते ही नहीं है, ठीक है। जो भी हमें पहली पोजीशन मिलेगी हम उसे रिटर्न कर देंगे, और अगर एरे में वो एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं है तो हम रिटर्न कर देंगे माइनस वन, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन पे थोड़ा सा ध्यान देते हैं, बड़ा ही सिंपल है, लेकिन पहले हम समझते हैं कि Binary Search होता क्या है यार। तो बेसिकली, अ, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। Let's say आपके पास एक बुक है 100 पन्नों की और आपको पेज नंबर 52 खोलना है, ठीक है। तो आप कैसे खोलोगे? आप एक एक करके जाओगे उन पन्नों पे? नहीं, हम क्या करते हैं, हम पूरी बुक उठाते हैं, उसमें से कोई भी एक पन्ना खोल लेते हैं, ठीक है। Let's say मैंने 36 खोल लिया। अब हम देखेंगे कि यार मुझे 52 पे जाना है, तो 52 36 से क्या है, बड़ा है, यानी कि वो कहाँ लाई करेगा, 36 और 100 के बीच में। तो मैं 36 और 100 के बीच में अगला पन्ना खोलूँगा, ठीक है। अब मैंने ये आपको ये एग्जाम्पल क्यों बताया, ये तो Binary Search नहीं है, बट एक वेरिएंट है इसका, क्योंकि यहाँ पे हम मिडिल नहीं निकाल रहे हैं। अब 0 और 100 के बीच में 36 कौन सा मिडिल होगा, बट क्योंकि ये रियलिस्टिक लगे इसलिए मैंने कहा। तो बेसिकली आइडिया क्या है Binary Search algorithm के पीछे कि आपको क्या होना है, आपको एक मिडिल एलिमेंट निकालना है, ठीक है। फिर आपको चेक करना है कि क्या जो हम ढूंढ रहे हैं वो हमारे मिडिल पर है, अगर ऐसा नहीं है तो वो कहाँ है, ठीक है। तो जब आपका एरे सॉर्टेड होता है तभी Binary Search क्यों लगती है, ये बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और हम इसे इस क्वेश्चन को जो मैंने बनाया हुआ है इस पे देख करके सॉल्व करते हैं। एंड I hope मैं आपको समझा पाऊँ कि Binary Search क्या होती है, इसका यूज़ क्या होता है। Then हम इसे रिकर्सिवली कोड कर सकते हैं बहुत सिंपली, ठीक है। तो यार ये मेरा एरे है, ये मेरी इंडेक्सिंग है। Let's say मैंने इसे मान लिया लो, ठीक है, एंड इसे मैंने मान लिया हाई। क्या आप हमेशा इसे ही लो और हाई मानोगे? बिल्कुल। लो मतलब होता है, देखो Binary Search आपकी इसी रेंज पे दी होगी, तो यहाँ मेरी रेंज ये इंडेक्सेस है, मेरे पास 7 एलिमेंट है, 0 टू 6 इंडेक्सिंग है इसकी। तो जीरोथ इंडेक्स यानी कि सबसे स्मॉलेस्ट जो चीज़ आपकी पॉसिबिलिटी है उसे आप लो ले लोगे, और जो सबसे हाईएस्ट पॉसिबिलिटी उसे आप हाई ले लोगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमने लो एंड हाई निकाल लिया।
दूसरा चीज़, हम आप मिडिल कैसे फाइंड करोगे, तो मिडिल फाइंड करने के दो तरीके हैं। एक आप कर सकते हो low plus high divide by two, और दूसरा आप कर सकते हो low plus high minus low by two, ठीक है। अब ये जो दूसरा तरीका है ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, क्यों? क्योंकि इसमें ओवरफ्लो एरर नहीं आती। अब ओवरफ्लो एरर क्या है और वो फर्स्ट केस में कैसे आ सकती है? लेट्स से फर्स्ट वाले का फॉर्मूला है लो प्लस हाई, ठीक है। अब मान लेते हैं लो प्लस हाई, इनका समेशन एक आपको ऐसी हाईएस्ट वैल्यू दे रहा है जो कि आपके इंटीजर के बैरियर को क्रॉस कर जा रही है। तो क्या होगा जब बैरियर क्रॉस हो जाएगा, इंटीजर की रैपिंग शुरू हो जाएगी। दैट मीन्स पॉजिटिव नंबर आप लेके चल रहे थे बट आप नेगेटिव पे पहुंच गए, ठीक है। और negative divide by two will again be a negative number. बात समझ रहे हो मेरी, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ? अगर एरे के केस में आप इंडेक्सेस को खेल रहे हो तो नेगेटिव इंडेक्स पे यार <laughs> आपको अलग ही एक्सेप्शन मिल जाएगा, आप सोचोगे ये क्या हो गया, ठीक है। तो इसलिए ये सेकंड मेथड ज़्यादा ट्राई करना ये बेटर माना जाता है। अब एक टारगेट ले लेते हैं, लेट्स से मुझे फाइव फाइंड करना है, ठीक है। तो अब मिडिल निकालूंगा अगर मैं इस लॉजिक से, तो मेरा मिडिल क्या आ जाएगा, zero plus six minus zero by two, तो ये ले दे करके थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो हम इधर पहुंच गए, ये मेरा क्या है, मिडिल है। अब बड़ी ध्यान से समझना इस चीज़ को कि टेन के इधर कुछ है, टेन के पीछे कुछ है, मुझे फाइव ढूंढना है। अब फाइव किधर लाई करेगा, इधर लाई करेगा, इधर लाई करेगा, इधर लाई करेगा, टेन से छोटा है ना। बट ये चीज़ आप कब बता पाए, जब मैंने कहा टेन से छोटा है ना, यानी कि एरे अगर सॉर्टेड है तभी आप गारंटी रख सकते हो कि ये पर्टिकुलर एलिमेंट इधर लाई करेगा या इधर लाई करेगा, अदरवाइज आप बता ही नहीं सकते ये एलिमेंट किधर लाई करेगा। इसलिए Binary Search की जो बेसिक कंडीशन है कि जो हमारा जिस भी चीज़ पे हम लगा रहे हैं, वो रेंज है, वो डेटा स्ट्रक्चर है, वो एक आंसर है, वो सॉर्टेड होना चाहिए, ठीक है, तभी हम वहाँ पे Binary Search लगा सकते हैं, अदरवाइज वहाँ नहीं लगा सकते। चलो ये चीज़ हो गई। तो हमें पता है हमें टेन के किस साइड जाना है, लेफ्ट साइड में जाना है, ठीक है। बट अनदर क्वेश्चन, हम उसके लेफ्ट साइड में जाएंगे कैसे, ठीक है। तो उसके लिए अगेन बड़ा ही सिंपल है। हम क्या करते हैं, देखो जब हमें इस साइड जाना होता है, ठीक है, यानी कि मैं कहता हूँ कि जब मेरा एलिमेंट है, ठीक है, जो टारगेट है, अगर वो टारगेट लेस देन है एरे ऑफ मिडिल के, तो मैं किस किस तरफ सर्च करना चाहता हूँ, इस तरफ सर्च करना चाहता हूँ। तो इसके लिए मुझे अपने हाई को कहाँ पे लाना पड़ेगा, यहाँ पे लाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं कह दूंगा कि high is equal to middle minus one. अब दूसरी कंडीशन है, जैसे मुझे 18 फाइंड करना होता है, ओके मैंने यहाँ पे 8 लिखा हुआ है, बेसिकली मैं आपको सॉर्टेड वाला समझा रहा था तो मैंने इसे 8 कर दिया था, चेंज करना भूल गया। यहाँ पे अज्यूम कर लेते हैं, यहाँ पे 18 है, ठीक है। अज्यूम क्या करना है, मैं इधर लिख देता हूँ, ठीक है। ये क्या था, ये यहाँ पर 18 है आपका, ठीक है। तो अब जैसे मुझे अगर 18 फाइंड करना होता है तो मेरा मिडिल कहाँ है, 10, तो वैल्यू कहाँ पे है, 10 और 59 के बीच में, ठीक है। यानी कि वैल्यू इस हाफ में लाई कर रही है, ठीक है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, हमारे लो को उठाएंगे और कहेंगे भाई तुम कहाँ आ जाओ, तुम यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, तुम 18 पे आ जाओ। तो मैं अपने लो को बुला लूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, यानी कि low is equal to middle plus one. और तीसरी केस बड़ा ही सिंपल है कि यार अगर आपका एलिमेंट आपके इक्वल इक्वल है एरे के मिड के, तब तो सिंपली वही आंसर हो गया, तो रिटर्न कर दो मिड को, ठीक है। तो ये मिड एम क्यों रिटर्न किया, क्योंकि हमें इंडेक्स बतानी है। और इस सब के बावजूद अगर आपको आंसर नहीं मिलता है तो रिटर्न माइनस वन, ठीक है, वो आपका बेस केस होगा। अच्छा, ये काम आप कब तक करोगे, जब तक आपका low less than equal to है आपके हाई से। ऐसा क्यों मैंने कहा, क्योंकि ये इक्वल टू क्यों लगाया है, देखो इक्वल टू लगाने का सिर्फ एक पॉइंट है कि अगर आपके पास सिंगल एलिमेंट बचे, ठीक है, let's say आपके पास बहुत बड़ी रेंज थी, आप छोटा करते करते ऐसे पे आ गए कि आप 5 पे खड़े हो, यहाँ पर लो भी है और यहीं पे हाई भी है और आपको ढूंढना 5 ही था, ठीक है। तो अगर इस केस, ये केस है तो आप कह सकते हो ना कि भाई हमारा आंसर आ गया है, ठीक है। तो इस केस के लिए हम कहते हैं कि low is less than equal to high, ये हमारा आखिरी है। कभी भी आपका लो आपके हाई से बड़ा हो जाएगा तो ये देखो यार, ये तो आपकी बा-, अ, Binary Search की कंडीशन ही ख-, ख़त्म कर देगा। ये होगा, पता है ये कब होगा, let's say एक ये एरे है 2 5 7 8, ठीक है, एंड मुझे क्या फाइंड करना है, मुझे 9 फाइंड करना है, जो कि आपको पता है इस एरे में नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस इंडेक्सिंग को लिख लेते हैं, मिडल निकालेंगे सबसे पहले, तो मिडल आ जाएगा 1.5, तो 1 नहीं 1.5 ना लेकर के हम 1 लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ ये आ गया हमारा मिडल, ये हमारा लो, ये हमारा हाई, ठीक है। अब 9 क्या है, 5 से बड़ा है, ठीक है, तो आंसर किस हाफ में लाई करेगा, इधर, तो हम लो को बढ़ा करके एम प्लस वन पे लगा देंगे। अब ये क्या हो जाएगा, 2 प्लस 3 माइनस टू बाई टू, ऐसे आप मिड निकालोगे, ठीक है। मिड का फॉर्मूला मैं लिख दे रहा हूँ अगेन, 2 प्लस 3 माइनस टू बाई टू, ठीक है, low plus high minus low by two, तो ये ले दे करके आपका 3 आ जाएगा, ठीक है। तो जब आप थर्ड यहाँ पे पहुंच गए थर्ड इंडेक्स पे, तो आप देखो आपका, तो अब ये आपका मिडिल हो गया, ठीक है। तो आपका मिडिल और हाई सेम प्लेस पे है एट द मोमेंट। अब आपका मिडिल क्या है, 8, 9 क्या है, बड़ा है 8 से, ठीक है। तो आपको किधर जाना है, आपको इधर जाना है। तो उसके लिए अगेन मैंने आपको बताया था, आप लो को क्या कर दोगे, मिडिल प्लस वन, ठीक है। जब भी हम इस साइड जाएंगे हम लो को मिडिल प्लस वन करेंगे, इस साइड जाएंगे तो हाई को मिडिल माइनस वन करेंगे। तो लो को आप मिडिल प्लस वन करोगे तो मिडिल खड़ा है थर्ड इंडेक्स पे, तो 3 प्लस वन हो जाता है 4, तो आपका लो आ गया 4 पे और आपका हाई अभी भी 3 पे। तो जब भी लो ग्रेटर देन हाई हो जाए तो हम कह सकते हैं हमारी Binary Search की कंडीशन वॉयलेट हो चुकी है, हमारे जो सर्च स्पेस था वो खत्म हो चुका है, ठीक है। तो यार यही था अबाउट Binary Search। अब इसे फटाफट कोड कर लेते हैं, समझते हैं कि रिकर्सिवली कैसे हो रहा है ये चीज़ें, ठीक है। अब अगेन recursion कोड लिखने के लिए मुझे कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, आपको पता है वो चीज़ें क्या है। तो मैं इस फंक्शन का नाम लिखता हूँ बी सर्च, ठीक है। Binary Search बेसिकली मुझे इंटर रिटर्न करके देगा, ठीक है। एंड इसमें इनपुट हमें क्या क्या चाहिए, अब एक तो यार हमें हमारा एरे चाहिए होगा, ठीक है, उसके बिना तो काम ही नहीं हो सकता। दूसरा हमें चाहिए होगा क्या, लो, ठीक है। अगला हमें चाहिए होगा क्या, हाई, अब मिडिल आप ऑन स्पॉट निकाल सकते हो, मुझे नहीं लगता मिडिल की आपको कैरी करने की ज़रूरत है, तो मिडिल को कैरी ना करते हुए आगे बढ़ते हैं और एक टारगेट ले लेते हैं। टारगेट हमारा बेसिकली के ही है जो दिया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक है। तो इधर दो बेस केस हैं, ठीक है। पहला जब आपको आंसर मिल जाए, दूसरा जब आपका सर्च स्पेस खत्म हो जाए। तो हम लिखते हैं कि इफ जो मेरा लो है वो कभी भी क्या हो जाए, ग्रेटर देन हाई हो जाए, तो हम कह सकते हैं यार मेरी सर्च स्पेस एग्जॉस्ट हो चुकी है। तो यहाँ से हम कह देंगे रिटर्न, आपको मैंने पढ़ाया था वहाँ पे रिटर्न माइनस वन, ठीक है। नेक्स्ट अगर मुझे आंसर मिल जाए तो if array of mid, but उसके लिए मुझे पहले मिड फाइंड करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं int mid is equal to low plus high minus low divide by two, ठीक है। तो array of mid equal equal है आपके टारगेट के, तो आप क्या कह सकते हो, सीधा सीधा रिटर्न, ठीक है। नेक्स्ट आपका दूसरा केस क्या है, मेरा क्या होगा, एल्स if लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है, कि अगर मेरा टारगेट कभी भी लेस देन है एरे ऑफ मिड के, ठीक है, तो मुझे अब रिकर्सिवली फिर से सर्च ही करना है, ठीक है। तो मैं इसे recursion के थ्रू सर्च कर सकता हूँ इजीली। तो मैं कहूँगा मैं अपने ही फंक्शन को दोबारा से कॉल कर दूंगा, बट इस बार लो एंड हाई की वैल्यूज चेंज कर दूंगा, ठीक है। तो आपको पता है वैल्यूज़ क्या होने वाली हैं, तो इसे मैंने सिर्फ कॉपी पेस्ट किया, ठीक है, एरे एज इट इज़ जाएगा, ठीक है। अब आपका टारगेट मिडिल के लेफ्ट साइड में, ठीक है, तो इस तरफ जाने के लिए आप क्या करते हो, आप अपने हाई को कम करते हो, ठीक है। तो लो तो जो था वही पास होगा, हाई आपका क्या चला जाएगा, मिड माइनस वन, और आपका टारगेट एज इट इज जाएगा, ठीक है। एंड एल्स इस वाले केस में इधर आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे बी सर्च। ये वाला केस कौन सा है, जब आपका टारगेट ग्रेटर देन मिड है, तो उधर आपको क्या बने करना है, low is equal to mid plus one, तो लो की जगह पे हम कर देंगे मिड प्लस वन और हाई आपका एज इट इज जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे भी हम लगा देते हैं और इधर भी हम लगा देते हैं रिटर्न। तो कभी भी आपका आंसर आ रहा होगा तो आप वहीं से रिटर्न कर जाओगे, आप फर्दर चेक वेक नहीं करोगे, ठीक है। तो ये तो हो गया यार आपकी Binary Search, ठीक है। अब यहाँ पर हम पास कर लेते हैं इसी फंक्शन को, रिटर्न करा देते हैं, हम कहते हैं रिटर्न ए एन एस, ठीक है, आंसर वेरिएबल में ले लेते हैं, A N S is equal to binary search. आपको क्या क्या चाहिए, आपको चाहिए टारगेट, आपको चाहिए एन माइनस वन, ठीक है, हाई एन माइनस वन होगा, लो आपका ज़ीरो होगा, दोनों एक्सट्रीम्स पे होंगे जैसा कि मैंने आपको समझाया था। ओके, तो क्योंकि मैंने कॉपी पेस्ट किया तो मुझे समझ में आ गया कि मैंने नीचे सेमी कॉलन नहीं लगाया है, ठीक है। और दूसरी चीज़, क्योंकि यहाँ पे, अ, टारगेट नहीं है, यहाँ पे के है, के को ही हमने टारगेट माना था, ठीक है। तो अब देखते हैं यार ये चलता है नहीं चलता है। इसे मैंने कंपाइल करा दिया है, जूम कर देता हूँ, ठीक है। ओके परफेक्ट, तो हमारा आउटपुट भी थ्री है, एक्सपेक्टेड आउटपुट भी थ्री है, तो ये चल गया है। अब इसे हम कर देते हैं सबमिट।
एंड then देखते हैं हमारा क्या इवैल्यूएशन बैठता है, तो 150 बाई 150 करेक्ट, ठीक है। तो चल गया यार, तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। एंड नेक्स्ट वीडियो यार बड़ी अमेजिंग होने वाली है, तो बने रहो इस recursion series में। और अब हम एंड की तरफ मूव कर रहे हैं, तो ब-, बहुत कम वीडियोस बची हुई हैं, ठीक है। तो thanks a lot इस recursion series को देखने के लिए। एंड अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो कॉमेंट ज़रूर करके जाना। तो बस यार ये था आज की वीडियो में, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।